हेलो बच्चो, गुड आप्टरनून तो आल अफ्यू, सो माइडियर स्टुडेट्स आज है क्लास स्टाट करें, प्रिवेस क्लास मैंने आप लगो को प्राइसिंग औप मैंट्रियल इशू, सो फार जो सिलाबस इस कंसर्ण बच्चो कंप्लीट किया था, होप सभी को समझ में आया होगा, हम लास्ट क्लास में बच्चो पढ़े थे, बेश्ट अप मैंथर्ड, उसके साथ सब बच्चो अबरेज कोश्ट मैंथर्ड, तो अबरल लग पढ़े, लीफो मेंथर्ड, थाड पढ़े, बेश्ट अप मैंथर्ड, उसके बाद आबरेज कोश्ट मैंथर्ड पढ़े, जिसमें मैंने आप लोग को, आबरेज कोश्ट मैंथर्ड पढ़े, जिसमें मैंने आपको टू बेरियसंस के रुप में, सिंपल आबरेज कोश्ट मेंथर और एक वेटेड आबरेज कोश्ट मेंथर के बारे पढ़ा है तो हमने इन मेंथर्स को अभी तक कम्प्लिट किया है त्री यह हुआ फॉर आपका फॉल नमें जो मेंथर था उसमें तू वेरिशन से फर्स्ट वीट एंड सेकेंड वीट सो अउबर एक बला जाए 1,2,3,4 या 1,2,3,4,5 हाव मीन मेंथर धे यह 5 इस असर अरू अबाओ प्रासिग ओफ माटेरियल इस्टू अगर देखा जाया है हम लोग पढ़ क्या रहे हैं material control material control actually material chapter so material control material control is a systematic control about the material during the process called purchasing storing storing and issuing of material so अभरा दी बच्च purchasing, storing and issuing issuing में सबसे बड़ा factor क्या है हमारा pricing of material issue हाँ यह नहीं pricing of material issue हम लोग करते हैं through reform, reform base stock, average cost whereas average cost are simple and weighted मैंने आप लोग को कल बच्चों बॉला था कि base stock का problem भेजुगा, actually आप लोग के book में जो है, आप उसको कर सकते हैं मैंने ऐसे feel नहीं हुआ हूँ आपे base stock कहा था, but मैं आप लोग कर नेट से ढूंड के या खुद question बना के भीज दूँगा so then आप लोग कर लोगा, आज ही भीज दूँगा clear, but वैसा कुछ आपको feel होगा ही नहीं, you just prepare the store ledger account आपको बनाना पड़ेगा store ledger account आप जो बनाओग यह बच्चो बस उसमें आपको base stock method में अंडर फिफो या लिफो से करना होगा basically बच्चो फिफो दिया होगा या लिफो पड़ेगा नहीं खाओगा तो आप क्या करें लिफो करें यह situation तो देखना, price बढ़ रहा है या price? कम रहा है, समझ मैं अब अगर आज से class discussion करते हैं और problem सबका हो दिया, books से बच्चो सभी student try करें आज homework दूँगा 5 number तक हुआ था, उसके पास 6, 7, 8, 9, 10 करें, और करेंगी जरू दिया पर अगर एक student सिर्फ examples की करें, only example, how to prepare storage under FIFA, लिफो, best of simple weighted बस इतना ही जरूर है, और कोई भी बच्चो critical नहीं आएगा, in fact exam में 3 या 4 बच्चो items होंगे, overly बच्चो 3-4 purchase and 2-3 issue होंगे, इतना ही होगा and तुमको जाना नहीं item होगा, तस बंदाना नहीं होगा या और भी कम होगा बच्चो, overly 5-6 items होंगे, purchase or issue मिलाके, and maybe कभी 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 क्या होता है, फिफो दिया होता है, कभी कभी कभी, और भी कम item होगे, 4 items होगे, फिफो लिफो बोट दिया होता है, और आज के ज़दा बड़ा आता नहीं है, तुम इजी ली बना सकते है, फिफो मेथो या लिफो लगा, clear, so अगवर ले बच्च, हम लग पटे है, material control, material control is a systematic control over the material, during the process called buying, purchasing, stirring and easing of materials, for the purpose of accounting of materials, accounting of metal, इसे metal का accounting भी होगा, इसाब भी रहेगा, accounting of metal मतलब, कितना metal आयता, कितना रुपे का metal आयता, कितना metal पटेका metal पटेक्शन के लिए जा चुका है, कितना रुपे का metal बचा वज जा जे लिए था accounting, accounting for metal, accounting is a systematic art है, कि भी recording class ही, तो यहाँ पे हमारा accounting भी होगा, मेरा हमें सा यही मानना है बच्छो अपने कॉंसेट को बहुत स्ट्रॉंग करना है अज इस तु पढ़नेगा बार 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 अब सारे बच्छे भी सुने तो बच्छो ध्यान से सुनो मिल बार हमें अपने फ्यूचर बनाने के लिए कॉंसेट अपना जो फाउंडिशन को स्ट्रॉंग बनना है समझ में अगर फाउंडिशन स्ट्रॉंग होगा हम लोग चाहिए इतनी भी बात करें उन बातों का कोई मीनिक नहीं फ्यूचर में हमें अपने आपको प्रूफ करना है कि हम एज इस गुड एक टालेंटेर पर्सन है के नहीं हैं हम किसी प्लाटफोर्म में खड़े होगी अपने आपको अपनी फैमिली को अपनी सोसाइटी में नाम कमा सकते हैं कि निक वासा मेरी बत समझ स € Class के लिए तोम्हें में मैम कर लीर करना हुआ अज में काम पर्सेंट मा रख में 90,87,86 पर्सेंट तक बच्चों को पढ़ा करे रहा हूँ सब्सक्राइब करें आज में पढ़ते वक्त जो भी सिखा था उसी से सीखें बच्चों क्लास में एक बच्चा को फेल नहीं हो रहे हैं कि एक बच्चा को फेल नहीं करें तो वह साय फेल पर उसको यहां काउंट नहीं किया मैं निकलें ऐसा होगा है समझना है तो जो में पर लगवग फाइव मंस भी पढ़े होंगे और फॉर मंस भी फेल नहीं होगे क्लियर तो हमें बेस को पुरा समझना है तो मैं तो पढ़ा रहा हूं यह बच्चे क्या धाने के साथ यूजरी स्टुडेंट्स सर्फ फीफो कैसे होता है लिफो कैसे बस इंटेशिंगों सिंबल प्रॉब्लम है पर कोई प्रॉब्लम छोड़के थियोरी पर कॉंसेंट्रेल करदा नहीं है जो कि सबसे ज्यादा जोड़ी है यहां पर देखा जाए यह चैप्टर स्टार्ट हुआ ही मेटियल कंट्रोर से करें तो कोष्ट है कि परक्षण क्षट प्रक्रीश प्रक्रीश पिर नहीं करना है इनगे मर्केशन बढ़ या कंटिनियूस प्रॉब्लम प्रॉब्लम छोड़के हैं So the last stage of Batcha material is the easing of materials to the production center from the storehouse. Clear? इसके वाइबा बहुत कुछ बताऊंगा. So, while easing the material, usually materials are kept in the storehouse. Under the care of materials. Where are the properties? Storehouse. Storehouse में रेता है. Okay. Yes, stores में रेता है. Gowdaan में रेता है. Under the care of Batcha storekeeper. स्टोर कीपर की हिफाज़त में मैंट्रियल रहता है and these materials बच्चो cannot be issued by the storekeeper from the storehouse से बच्चो कभी भी वो production department, factory को आपका मैंट्रियल इसु करता नहीं है नहीं करेगा नहीं करेगा, कब तक नहीं करेगा जब तक production department का manager, supervisor storekeeper को requisition sleep, material issue requisition sleep जब तक नहीं देगा तब तक वो material issue नहीं करेगा exam में question भी आएगा बट इस में मैंट्रियल रिक्विश्ट है आपके नोट्स में भी लिखाए format भी बनाए होगा बनाए हैं देखाएंगी नहीं material requisition बच्चो is a sleep is an authority बच्चे एपको क्या है authority है it is the authority of the production department manager, supervisor समझ मैं के नहीं through which he can demand materials from the storekeeper, from the storehouse से मांग सकता है unless otherwise बच्चो जब तक वो आपको material requisition sleep present नहीं करेगा storekeeper कभी भी material issue बच्चो नहीं करेगा so that's the point but now अभी तो metal बस issue का निकले metal requisition चाहिए यह तो एक बात है but उसके असाथ बच्चो सिफ sleep से नहीं होगा आपको और एक चीज़ पिधान देना है now the storekeeper now the storekeeper is required बच्चो to follow certain specific method certain specific method कि मैं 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 कैसे issue करोगा कहाँ से issue करोगा मेरे पास बहुत सरे materials है यहां पे के 2 रुपे वाला 2 रुपे 20 वाला 2 रुपे 10 वाला different materials है so मैं कैसे material issue करोगा ऐसा question कभी नहीं आता if the object is not the cost control material control if our objective is not to control the cost then this type of question that कि मैं यहां से issue करोगा यहां से issue करो यहां से issue करो कैसे issue करो तो ऐसा question नहीं आता समझ मैं कि नहीं but since our topic का main objective है बच्चो material control we should consider बच्चो how to issue the materials storekeeper must consider how to issue the materials so as to reduce the बच्चो material cost material cost को वो कम करेगा क्वाप so that is known as बच्चो किस pricing issue करेगा that is known as pricing of metal issue so while issuing the materials by the storekeeper to the production department he must require to follow certain specific methods of pricing of metal issue as per the instructions of the company or as per the market condition if it is advisable by if it is advised to him by the company अगा company का managers उनको advise करता है कि तू as per the situation market condition, price situation के सबसे इस पर दो करेगा otherwise company जो instruction रही वह करेगा so these are known as बच्चो pricing of material issue we say what is pricing of material issue methods of pricing of material issue so now what are the methods बच्चो FIFO method that is known as first in first in first out first in first out okay first in first out that means the material which are received first are to be issued first first come first out that means materials are issued on the basis of purchase here the materials are issued from the earliest consignment first come first out what do you mean FIFO method it stands for first in first out what do you mean FIFO method it stands for first in first out under this method the material which are received first are to be issued first so here materials are issued on the basis of purchase here materials are issued on the basis of from the from the earliest consignment two lines लिखोगे चलेगा two marks में here maximum three line three marks लिखोगे लिए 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 इस of this method कि लिए उसके बाद अम लो काहा चले LIFO method इसका प्रॉब्लम में ने करवाया है सभी को मालूम है doubt है कुछ okay then LIFO stands for last in first out just opposite of the बच्चो समझ में कि निए पूरा opposite तो नहीं last in last out तो नहीं बोल रही अगर last in last out बोल जाए तो वह तो फिफोगे फिफो, फिफो क्या है, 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 फिफो क् आपका प्राइस बढ़ता है उस समैं आपका leafow method follow किया जाता है rising price यह falling price यह वह rising price खाथां एक किशारा डिस्सिंग्ईश करना है under this method the material which are received फास are to be issued first under this method the material which is received last are to be issued first here the materials are received from the earliest consignment here the materials are received from the largest consignment it is suitable in case of falling price it is suitable in case of rising prices. difference okay and basically what the most probably which method is considered LIFE क्या होगा, लीफ़ई होगा, तो कि उसरी प्राइस हाई ही करता है, समझ में आके, next method बच्छो, best of method, कल बताया था best of method, so, what is best of method, बच्छो, under this method, each time by leasing the material, storekeeper is advised to maintain a minimum quantity of materials in order to meet any future बच्छो, uncertainties that may be accident हो, fire हो, stock out of order market में इसा हो जाए, so, in order to meet that emergency situation, is required to always keep a certain minimum quantity of material in the storehouse, that minimum quantity is known as best of, it is otherwise known as emergency stock, safety stock, clear, and these minimum quantity can't be issued, to the प्राइस निबाए, बच्छो, ये बेच नही रहे, मैने कल example जुरूर दियादा, पैत्स परोंगा, वहां तो, sails हो रहे, पर यहां भेज शेए, हमारा material से हमारे पास ही है, जश्ट बच्छो, stores department से, material हमारा कां जा रहे, production रिपाटमेंट, अभी production होना बागी है, अगर खर्च होने बागी है, उसके बायर स merchant में जाएगा, वहां पर सेल होगा हां ओफिसेल वहां काम है और अकाउंटांट्स है बहुत सारे अक्टिविटीज हैं कि नहीं मार्केटिंग करें हां बस अपने मैंट्र को अपने पास से अपने पड़ाशन इपार्टमेंट तक बेज रहे हैं बच्छव अगर बख्छव बोला जब बच्छव सरे बेस्ट रियल केसे में शर्विटीन करेंगी जो ड़ियेगे। उसको रखना है, उसको चौर कि आप सब इसू कर सकते हैं, आइदर फिफो में कर और लिफो में कर और सिंबल में कर और वेट में कर और या ऐनी ओधर में कर उसके बारे में इसके पारे में इसके फाइदा है So you can prepare the storage account under the best of method by considering any of the बच्चो जितने भी हमारे method सा pricing और में इसके कर सकते हैं But in that moment में क्या होगा? So if someone asks you about the merits and demerits of best of method, you just say कि merits अगर हमें मालो है, it maintains a minimum quantity of materials to meet any future contingency, that's the good point, merits हो गया उसको चोड़के its merits, best of methods, merits depends on the methods on which it is best, या by considering the method, it is prepared जिसको हम फ्रालवकर इसको बनाते हैं, best होगा अगर फिफो को लेको बनता है, so whatever the merits or demands of FIFA are equal to the merits and demands of best of SN4 भी होगा और अबरली बचोगर बोला जाए, the most commonly used methods of preparing the best of method is the methods of preparing the best of method with LIFO Best of method with LIFO यहाँ लेकों लेकों को बच्च ने बच्च स्च चोलरिअरे रहाँ, best of method with LIFO Best of method with LIFO याहाँने बेस्टोग याथ अल लिफो में, openOoh पिच स्चोल जेए रहा होगाँ डेकर में Based of method with LIFO, best of method with LIFO So, the merits or demands of the LIFO or LIFO is equal to the merits or demands of BESTO. यह किसी और मेंटर कावा? And most commonly used methods of preparing the BESTO method is the preparation of BESTO method with LIFO method. In fact, the objective of BESTO method can be achieved only when it is prepared with LIFO. मैने का इदेखाता, यह तो बुक में निकाई जो लाएं बोल गाओ, बट मैने कहीं बच्चो देखाता नहीं पर ऑफजर कर दा हूँ, वाइ दे लिफो मेंटर इस कॉंसरे तो बेस्ट मेंटर तो मुझे यह लगता है, मुझे यह परसनी फिलोता है, SINCE BESTO means minimum quantity को मैंटर करना है, And you know, बच्चो minimum quantity को मैंटर करेंगे उसे क्यों? एसा सिचेशन कहाँ आएगा? क्यों हमारे पास मैंटर जब सोटेज होगा? सोटेज होगा डेफिनिटि उसमें मार्केट प्राइस क्या हो रहा हूँ? जादा हो रहा हूँ. So the best method of doing the, preparing the श्टोलेग अगाउट under best of method is the best of with leave for method. तो price of rise करेगा? तब ही क्या होगा? ऐसा सिचेशन आएगा? जहाँ पे तुमको बेश्टों को ध्धान देना पड़ेगा? अदर्वाइस हमेशा इसू करते लोग 200, 300 या 2000 मेटरियल को तुमको इसू नहीं करना? वो नीचे पड़ा रहे है या उपर पड़ा रहे है? हमारे पास मेटरियल इसू करते वग इतना तब मेरे पोकेट में पैसा है मैं जितना भी खर्च करूँ मिनीमम कमने तो 100 पे तो पोकेट में रखेंगा? बाई चंद जाते वग इंग इंग गिल जाओ, पैटरोल ख़तम हो जाए मिनीमम तो 100 पे होना चाहिए लीग चायर पंचल हो जाए तो पचास साथ असी सोल पे भी खर्च होता है तो मिनीमम तो 100 दोस्तर पे हमें रखना है खाली परसरी घूमती रहेंगी हमारी बात नहीं पर तो हमें तो रिक्वाइड है हर प्लेस यहां से जा रहे हैं कि खुले चाहरे हैं पंदर दस आठ दस किलमेडर बीच में कहीं दिक्कत आ जाए तो मिनीमम 100 दोस्तर पे तो जरूत हो सकता है कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर आपकी बुक देखोगे तो यूच देखना भी नहीं है वहां पर कई सौटेज होगा ही नहीं सौटेज होगा है नहीं और simply you can issue तो वैसा प्रॉब्लम है ही नहीं क्लियर प्लस त्री बुक में भी नहीं उसके बार बच्छ आम उप्टती जो है Average cost method तो अगर हम बोले बच्छो खिलफा method in case of falling prices लिफा method in case of rising prices base dog method in case base dog is the method which can be prepared with any of the methods but only just to focus to keep a certain minimum partitive उसको which are not allowed to be issue at any cost वो issue होगा? नहीं except any emergencies क्या हैएग,डाओ कष्ट मेचब है,गाइग तक पाइज कॉस्ट मेचब क्या है,चिना एहाँ और आइज इंद प्राइस है,गाइग रजी स्जीटान हो राए,प्राइस अपन युआ हो राय है,वहाँ पेखे आपन डीकर तनी सुटेबल नहीं लेगा,प्राइस और प्र बच्चो अगर जो मेटल हम खरीते हो बच्चो अलगला प्राइस का होगा हमेशा कभी काम रहा है कभी बढ़ रहा है ऐसे होगा 2.5, 2, 2.20, 2.10 काम रहा है बढ़ रहा है So at the same moment it is better to बच्चो mix all the materials, to mix up all the materials material mix up मनला क्यों को निका दे रभी वगो माने store laser account बनाते हुग there is no need to store the materials individually with different prices मेरी बास समझे नहीं हमें store laser में जो balance figure में हम क्या लगते है quantity rate जमाव हमें वैसे अलग-अलग quantity 200 material जा 2.00 का क्या थी हं 1.9 कती है, 400 material ही है, 2.5 हमें separately material को softening जिरोद नहीं है Mix up का मतलब यह नहीं कि मैं आपने पुराने मसमाल के ओपर लागे नया माल ऐसे मिला दू सब ऐसा नहीं है, बत हमें in store laser में, software laser accounting work is concerned, cost accounting work is concerned जो है, वहां पे आलग आलग से soft करने की जिरोद नहीं है and you just focus on issuing the materials on the basis of average cost rather than from any particular lots or particular price lot that may be from first, that may be from either from first or last or not kind is a conigur, neither from first nor from last you just keep on focusing the issuing of materials on the basis of average cost which can be determined only when you mix up the materials clear, so average cost method, that average cost may be simple average or weighted average simple average मैंने आपको कल बताया था very simply बच्चो, simple average, don't know average cost method है but यहां पे आपको ध्यान देना है कि simple average cost method क्या है यह weighted average cost method है, मैंने आपको problem number एक करने को दिया था 4th side, 4th, उसमें था आपका simple or weighted था तुने किया नहीं है, आज करके अभी जाए करके मुझे भेजिकर क्या था इस्वरी, मने सांपा ओ, ठीक है so बच्चो simple, वेक्टे, simple में क्या करना है हमें जानना क्या है बच्चो, बस जानना है हम मैंटर केशी इस्व करेगे already पता चुक है लाश्वरासाँ आज वेक्टेर मैंटर केशी इस्व करेगे the problem in issuing the material, not in receiving the material so debt particular issue balances, receive issue balances, so issue यहाँ पर आपको इस debt पर इस्व करना है so here issue price is calculated by considering the purchase price per unit बताया था कि नहीं बताया था, issue price डिस निकलेगा purchase price per unit, पर मैंने बहुता है available total law अगर बोल दे, total law purchase price per unit available by बच्चों पर्तल, number of purchase रिख सकते क्या रिख सकते हो number of purchase हमने जो 2 रिपेस का मेंटर के रदा, 2.52, 2.20 तीनों मेंटर को price को आइड करदा, 2.50, plus 2, plus 2.20 तो कि दो, divided by 3, तो यह जो amount हमारा निकलेगा, यह जो amount हमारा निकलेगा, आप रखल मात्वे चैनी सब्सिकार रखल एकलिए हम्मिलों शुरी चर्छ में पाला मेंट्रों हो सिदूँख देता हूँ जिए ढूंची नियुक्त क्वेँरत से लुटलिके अला रखलता है अंज बैस क्राइबूर्य का रखला है प्राइस क्या है अलग-अलग समझ्पान हैं कि अलग-अलग मेक्टम अगधर आब ता उसके लिए अलग-अलग काम का हो सबाद सब्सक्राइब एक नित फैला में शसके तुके सब्सक्राइब जो चुका एक पर इस महता हुआ इस से समया है बताया जो हुआ है? हुआ? अगर ये भी खता हुए, थाड़ बता करें दी? तो इन दीस वेए ये प्रिपार दा स्टोलेजर एकाउंट कल बता चुका हूं, प्रोब्लेम करवाद चुका हूं बस आज अगरली सारे मेंथर्स को डिस्कस कर रहा हूं, क्लियर? तो ये इस्यू प्राइस इस काल्कुलेट बाइ डिवाइडिंग भी टॉटाल और पच्चेस प्राइस पर इन देवलेबल इस्यू प्राइस इस प्राइस इस अगरिए वाइडिंग भी टॉटाल प्राइस प्राइस कोई मेनिक तो नहीं है By dividing the amount, by quantity, quantity हो गया, quantity में भी units हो, दन सो, पीसे सो, हाँ, जो भी हो, केजी में हो, आपका लिग्डर में हो, जिसमें भी हो, कोई प्रोब्लम नहीं है, So, under this method, बच्च, issue price is calculated, issue price is calculated by dividing the quantity, just आपका जिस दिन आप issue करोगे, सब पज़ हम पांस तरीक को issue कर रहे हैं, तो चार तरीक को जो आपका स्टोर में बालांस होगा, या पांस तरीक को दो बार issue करें, तो पांस तरीक का इस issue से previous यो issue होगा, वाँ का amount क्या है, वाँ क्या है, वाँ क्या है, वाँ क्या है, वाँ क्या है, यूज जिवाएट दी amount, बाई दी quantity, जो भी आपका सब रोच दूर पीछ निकल रहे, जितने issue करना है, बच्छो पांस तरीक करना है, बच्छो पांस तरीक करना है, और कुछ करना नहीं, तो दैक इस बच्छो वेटेट अबरेज, मेटर ओप्राइसिंग वेटेट इस्व, आई दिक सभी बच्छो को समझ में आया, इस तो अबडर डिसलसंग वाँ क्या है, अगर प्रोब्लेम की बात की जाये, तो हमें मेटर सिखने है, अगर थियोरिक की बात किया जाये, तो यह हमें सिखना है कि की इस मेठो का मेनिंग क्या है, कि इस मेठो को कहां पर अपलाइव करना है, क्योंआट अपलाइव करना है, और दिखा जाए यहां पर बच्छों मेटल बीक नहीं जाय है हमारे पास का मेटल हमारे पास से जा रहा है तो हमें दियान रखना है कि हमें मेटल करना है हमारे वहां पर वार्टर्स को टैनिंग सुपर्वाइज गाइडी मैंधे दे रहे हैं तो वो अपना काम करेंगे as we are the members of purchase department we are the staff of purchase department है कि नहीं है production department या storage department या issue department के अगर है तो हमें control करना है बच्चों हमारे लेवल तो जो मेंट्रेस है किस तरह से अच्छे तरीके से ठीक तरीके से हम कहां पहुँचाएं production center तरह कहां पे छोड़ दे जाएगा workers की ओकर वो किस तरह से अपना काम करेंगे and finally हमें मिलेगा cost of production क्या अपकाम तो control of cost हो जाएगा so that is the secondary part of the cost accounting का जो objective है the main objective of cost accounting is the assettlement of cost and control of cost so control of cost can be possible only when we divide the cost into material level and expenses then we have proper control over the material from the purchasing storing issue purchasing is a big thing storing decision को आप पढ़े ऐसा निकी थोड़ा सा पस पढ़ेंगा पूरा scientific way में पूरा appropriate way में पूरा आपको किसी principle को follow करके purchasing करना है principle को follow करके storing करना है जैसे principle को follow करेंगा करेंगे issue करें so this is all about the issue of matter clear आप सभी students को बच्चों समझ में आया किसी का कोई भी डाव नहीं होगा तुमको अभर रही तुमारे पास नौर्स है उस नौर्स है तुम्हें सारा थेओरी को मैंने थेओरी बता दिया सै नहीं थेओरी को छोड़ा अलमस्ट अभी थेओरी बता दिया तुम्हें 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 जिस्ट कीप फोकसिं अन्-अ-डमेरिक्स आप अप अल्रडी गिवेट तुम्हें अगर ने इस्टा से बलो दो मैं इंडिमें डिसकसन करो तुम्हें आप अप खुद बढ़ सकतीो मैं बता भी चुका आँ पढ़ाते हो तो आप उसको देख लोगे It is very simple to prepare, simple to, easy to understood It is understood or not, easy to understand, है के नहीं? Simple to prepare, easy to understand, even for a common man, है के नहीं? A common man भी बना सकता है It is applicable in case of falling prices, 3 तो होगे merits Here the material is understood from the earliest consentment So there is no chance of आपका जो पुराना material जो आपका वेस्टेज हो जाता है, सर जाता है इन सबका चांस? नहीं दरीदाना था हाई यहीं, तो फिर इसको consider किया जाता है कि नहीं किया जाता तो आपके पास already मेरे डिमेंट्स हैं You can go through your book job, पढ़ो उसको बजाएगा तो next class में में, next week में इस week में आपको पहले में खाने काण एक्जाम को रूँको Next week में बच्चों आपका pricing of metal issue का theory सबी methods का cost accounting तो नहीं हुआ हमारे दिश्ट तो पहले cost it, क्या होगा? Unit one cost it के सत्य होगा पर कल यह सब कढ़के आओगे प्लस book से बच्चों problem को रूँके 7 8 नमर था, कहां तक हो? ओकी? घरबे सभी safe रहो, take care, God bless you all क्या हुआ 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 है